वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, वीडियो में जो भी विंडोज और सॉफ्टवेयर से रिलेटेड ट्रिक्स दिखाई जाती है वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस से, सीखने के मकसद से दिखाई जाती है। हम किसी भी तरह की इलीगल एक्टिविटी के लिए इन्हें इस्तेमाल करने की सलाह नहीं देते। आप यदि कभी किसी को नुकसान पहुंचाने के मकसद से इन तरीकों का इस्तेमाल करते हैं तो आप पर कोई भी उचित कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप बड़ी ही आसानी के साथ सिर्फ एक LAN Cable की सहायता से एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में Data Transfer कर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले इस तरह की एक LAN Cable लेनी होगी, फिर इसके एक कनेक्टर को आप अपने फर्स्ट कंप्यूटर से और उसके दूसरे कनेक्टर को आप अपने दूसरे कंप्यूटर या लैपटॉप से कनेक्ट कर देंगे। अपने दोनों सिस्टम्स को कुछ इस तरह से कनेक्ट करने के बाद आप अपने फर्स्ट कंप्यूटर के डेस्कटॉप को ओपन करेंगे और फिर यहाँ नीचे नेटवर्क आइकॉन पर राइट क्लिक करके नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेंगे। इसके बाद आप यहाँ सबसे नीचे एडवांस नेटवर्क सेटिंग्स इसे ओपन करेंगे, फिर आप एडवांस शेयरिंग सेटिंग्स इसे ओपन करेंगे और यहाँ से इन दोनों ऑप्शंस नेटवर्क डिस्कवरीज और फाइल्स एंड प्रिंटर शेयरिंग इन्हें ऑन कर देंगे। इसके बाद आप ऑल नेटवर्क्स इसे ओपन करेंगे और पब्लिक फोल्डर शेयरिंग इसे ऑन कर देंगे और पासवर्ड प्रोटेक्टिंग शेयरिंग इसे ऑफ कर देंगे ताकि बिना किसी पासवर्ड के आप आसानी से Data Transfer कर सकें। इसके बाद सर्च में टाइप करेंगे सीपी और कंट्रोल पैनल को ओपन कर लेंगे। कंट्रोल पैनल में आप नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर इसे ओपन करेंगे। उसके बाद हम चेंज एडाप्टर सेटिंग इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ आपको ईथरनेट शो हो रहा है जो कि अभी अनआइडेंटिफाइड नेटवर्क शो कर रहा है। इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और इसकी प्रॉपर्टीज ओपन करेंगे। यहाँ हम इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 इसे सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ नीचे प्रॉपर्टीज पर क्लिक करेंगे। यहाँ हम इसे चेंज करके use the following IP address इसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर हम यहाँ आईपी एड्रेस टाइप करेंगे एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट शून्य डॉट एक। इसके बाद टैब लगाएंगे, सबनेट मास्क अपने आप ही आ जाएगा और यदि ना आए तो आप यहाँ से देखकर टाइप कर लेना जो कि है दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट शून्य। उसके बाद डिफ़ॉल्ट गेटवे में आप टाइप करेंगे एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट शून्य डॉट दो। ये सब टाइप करने के बाद आप ओके बटन को प्रेस करेंगे और इस विंडो को क्लोज कर देंगे। इसके बाद यही सेम सेटिंग्स हम अपने सेकंड कंप्यूटर में भी करेंगे। तो हम अब सेकंड कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर चलते हैं। एडवांस नेटवर्क सेटिंग्स के लिए हम यहाँ नीचे राइट क्लिक करके नेटवर्क एंड इंटरनेट सेटिंग्स में जा सकते हैं, या फिर हम यहाँ विंडोज आइकॉन पर राइट क्लिक करके इसमें नेटवर्क कनेक्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ आने के बाद हम एडवांस नेटवर्क सेटिंग्स इसे ओपन करेंगे और इस कंप्यूटर में भी वही same settings network sharing and file and printer sharing को ऑन करेंगे और ऑल नेटवर्क्स में पब्लिक फोल्डर शेयरिंग को ऑन करेंगे और पासवर्ड प्रोटेक्टेड शेयरिंग को ऑफ कर देंगे। इसके बाद यहाँ भी हम कंट्रोल पैनल में जाएंगे और नेटवर्क एंड शेयरिंग सेंटर को ओपन करेंगे, फिर चेंज एडेप्टर सेटिंग को क्लिक करके ओपन करेंगे। यहाँ इथरनेट पर राइट क्लिक करेंगे, फिर प्रॉपर्टीज में जाएंगे, फिर इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 इसे सिलेक्ट करेंगे और फिर नीचे प्रॉपर्टीज पर क्लिक करेंगे और यहाँ हूँ आईपी एड्रेस में अपने फर्स्ट कंप्यूटर का डिफ़ॉल्ट गेटवे यानी कि यहाँ टाइप करेंगे एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ।
डॉट शून्य डॉट दो। इसके बाद टैब लगाएंगे, सबनेट मास्क अपने आप ही आ जाएगा और यदि ना आए तो आप यहाँ से देखकर टाइप कर लेना, जो कि है दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट दो सौ पचपन डॉट शून्य। उसके बाद डिफ़ॉल्ट गेटवे में अपने फर्स्ट कंप्यूटर का आईपी एड्रेस टाइप करेंगे, जो कि था एक सौ बानवे डॉट एक सौ अड़सठ डॉट शून्य डॉट एक। इसके बाद हम ओके करके सब कुछ क्लोज कर देंगे। अब आपके दोनों कंप्यूटर एक दूसरे से LAN Cable से कनेक्ट हो चुके हैं। अब हम फाइल एक्सप्लोरर में चलते हैं और जिस भी फोल्डर का डाटा हमें शेयर करना है उस फोल्डर पर राइट क्लिक करते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ इस स्नो फोल्डर के डाटा को शेयर करना चाहता हूँ, तो मैं इस पर राइट क्लिक करूँगा, शो मोर ऑप्शन पर क्लिक करूँगा और फिर गिव एक्सेस टू यहाँ जाऊँगा और स्पेसिफिक पीपल इसे क्लिक करूँगा। यहाँ ड्रॉप डाउन से एवरीवन इसे सेलेक्ट करूँगा, फिर ऐड बटन पर क्लिक करूँगा, फिर इसकी परमिशन को रीड से रीड राइट पर चेंज कर दूंगा। उसके बाद शेयर बटन को क्लिक करूंगा। यहाँ जो ये एड्रेस दिख रहा है, आप ये एड्रेस अपने फर्स्ट कंप्यूटर में टाइप करके इस फोल्डर के डाटा को एक्सेस कर सकते हैं। अब हम अपने फर्स्ट कंप्यूटर पर चलते हैं और उससे इस फोल्डर के डाटा को एक्सेस करते हैं। अब हम अपने फर्स्ट कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर आ गए हैं। यहाँ से आप फाइल एक्सप्लोरर में जाके उस फोल्डर का एड्रेस टाइप करके डाटा को कॉपी कर सकते हैं, पर मैं आपको यहाँ एक डायरेक्ट मेथड बताता हूँ। आप विंडोज प्लस आर का बटन प्रेस कीजिए और रन में दो बार बैकवर्ड स्लैश लगाकर अपने सेकंड कंप्यूटर का आईपी एड्रेस टाइप कीजिए और ओके बटन को प्रेस कीजिए। जो फोल्डर आपने शेयर किया था वो आ जाएगा। इस फोल्डर को ओपन करके आप इसका डाटा कॉपी कर सकते हैं। इस फोल्डर को आप फाइल एक्सप्लोरर में एड्रेस टाइप करके भी ओपन कर सकते हैं। मैं आपको करके दिखाता हूँ। आप फाइल एक्सप्लोरर ओपन कीजिए और फिर ऊपर एड्रेस में टाइप कीजिए वो एड्रेस जो सेकंड कंप्यूटर में फोल्डर को शेयर करने पर शो हुआ था, डबल स्लैश सैंडी फिर स्लैश फिर फोल्डर का नाम और एंटर कर दीजिए। जैसे ही आप एंटर करेंगे सेकंड कंप्यूटर का फोल्डर आपके फर्स्ट कंप्यूटर में ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप सभी फाइल्स को या किसी भी एक फाइल को ओपन कर सकते हैं या फिर यहाँ से कॉपी करके पेस्ट भी कर सकते हैं। ये तो हो गया जब हम सेकंड कंप्यूटर से डाटा को फर्स्ट कंप्यूटर में ट्रांसफ़र कर रहे हैं। इसी तरह से आप फर्स्ट कंप्यूटर से डाटा अपने सेकंड कंप्यूटर में भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसके लिए आपको बस प्रोसेस को उल्टा करना होगा। जैसे हम फर्स्ट कंप्यूटर के दिवाली फोल्डर के डाटा को सेकंड कंप्यूटर में कॉपी करना चाहते हैं तो आपको इस फोल्डर पर राइट क्लिक करके ठीक उसी तरह से गिव एक्सेस टू में जाना होगा, फिर स्पेसिफिक पीपल को सेलेक्ट करके एवरीवन को ऐड करना होगा, फिर परमिशन से रीड को चेंज करके रीड राइट को सेलेक्ट करना होगा, फिर शेयर बटन को क्लिक करके जो ये एड्रेस दिखाई दे रहा है उसे अपने सेकंड कंप्यूटर के फाइल एक्सप्लोरर में एड्रेस में टाइप करके एंटर करना होगा, जिससे ये फोल्डर सेकंड कंप्यूटर में ओपन हो जाएगा। अब हम अपने सेकंड कंप्यूटर पर चलते हैं। यहाँ हम फाइल एक्सप्लोरर को ओपन करते हैं। यहाँ एड्रेस में टाइप करते हैं double backward slash Sandybook slash फिर फोल्डर का नाम दिवाली और एंटर कर देते हैं। सारा डाटा यहाँ शेयर हो चुका है। कंट्रोल ए प्रेस करके सभी फाइल्स को सिलेक्ट करते हैं, राइट क्लिक करके फाइल्स को कॉपी करते हैं, फिर।
अपने कंप्यूटर में एक न्यू फोल्डर क्रिएट करते हैं और यहाँ डाटा को पेस्ट कर देते हैं। आप देख सकते हैं फर्स्ट कंप्यूटर का डाटा यहाँ सेकंड कंप्यूटर में पेस्ट होना शुरू हो गया है। ऐसे ही आप कितना भी बड़ा डाटा हो आप बिना दिक्कत के आसानी से ट्रांसफ़र कर सकते हैं। फिलहाल मैं इस प्रोसेस को क्लोज कर रहा हूं और आपको बताता हूं कि बाद में आप कैसे फोल्डर की परमिशन को रिमूव कर सकते हैं। इसके लिए आप फिर से उस फोल्डर पर राइट क्लिक कीजिए जिसका डाटा आपने शेयर किया था। फिर आप गिव एक्सेस टू पर जाइए और रिमूव एक्सेस को क्लिक कर दीजिए। उसके बाद स्टॉप शेयरिंग पर क्लिक कीजिए, फोल्डर की डाटा शेयरिंग परमिशन रिमूव हो जाएंगी। तो दोस्तों, आज आपने जाना कि आप किस तरह से एक LAN Cable की सहायता से अपने कंप्यूटर के डाटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इसमें आपके समय की भी बचत होती है, क्योंकि यदि आप किसी पेन ड्राइव या एक्सटर्नल हार्ड डिस्क से डाटा को ट्रांसफ़र करते हैं तो आपको पहले डाटा को फर्स्ट कंप्यूटर से किसी एक्सटर्नल ड्राइव में डाटा को डालना पड़ता है, फिर उससे अपने सेकंड कंप्यूटर में डालना पड़ता है। इसमें दोगुना समय लग जाता है। तो यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद दोस्तों।